IRAN के राष्ट्रपति Ibrahim Raisi की 19 मई को हेलीकॉप्टर हादसे में मौत हो गई। इस हेलीकॉप्टर हादसे में वहां के विदेश मंत्री हुसैन आमिर की भी जान चली गई। 20 मई को IRAN की मीडिया की तरफ से राष्ट्रपति की मौत की पुष्टि की गई, लेकिन हैरान कर देने वाली बात यह है कि राष्ट्रपति की मौत की पुष्टि के बाद से कई लोग उनकी मौत का जश्न मना रहे हैं। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं the Nagari news. दरअसल सोशल मीडिया पर दुनिया भर से कई वीडियोस वायरल है, जिसमें ईरानी लोगों के साथ साथ विदेशों में रहने वाले कई प्रवासी ईरानी भी जश्न मनाते हुए देखे जा रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि ये लोग रईसी की मौत से खुश हैं। viral वीडियोस में देखा जा सकता है कि कुछ लोग पटाखे जलाकर जश्न मना रहे हैं। एक्टिविस्ट सलमान सीमा ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक वीडियो शेयर किया, जिसमें कई लोग IRAN, कनाडा और इजराइल के झंडे के साथ नाचते गाते दिख रहे हैं। वीडियो के कैप्शन में उन्होंने लिखा, हमने तेहरान के कसाई Ibrahim Raisi के बिना बेहतर दुनिया का जश्न नाच गाकर मनाया। ईरानियों, इजराइलों और कनाडाई लोगों की तरफ से शांति के लिए एक साथ डांस करने से ज्यादा दिल को छू लेने वाली कोई बात नहीं। इस तानाशाह की मौत पर हमारी खुशी में ईरानियों के साथ शामिल होने के लिए यहूदी भाइयों और बहनों का धन्यवाद। वहीं ईरानी अमेरिकी पत्रकार मसीहा अलीना जेद ने एक वीडियो शेयर किया है, जिसमें एक महिला नाचती दिख रही है। इस वीडियो को लेकर अलीना जेद ने दावा किया है कि कुछ महीने पहले ही इस महिला के बेटे को Ibrahim Raisi ने मौत के घाट उतरवा दिया था। अब वो रईसी की मौत पर नाच रही है। मैंने आपसे कहा था कि IRAN की महिलाएं घायल है, लेकिन वो अत्याचार करने वालों के सामने कभी झुकेंगी नहीं। मेरे पूरे सोशल मीडिया ऐसी वीडियो से भरा हुआ है जिसमें मौत के घाट उतार दिए गए लोगों के परिजन ईरानी राष्ट्रपति की मौत का जश्न मना रहे हैं। अब सवाल ये उठता है कि लोग उनकी मौत का जश्न क्यों मना रहे हैं। दरअसल Ibrahim Raisi साल 2021 में राष्ट्रपति चुनाव के बाद सत्ता में आए थे। उन्होंने महिलाओं के लिए कपड़ों पर प्रतिबंध लगाने और कठोर हिजाब कानून जैसे नियम लागू किए। IRAN की महिलाओं ने खुलकर हिजाब का विरोध किया था। इस दौरान ईरानी पुलिस ने 22 साल की लड़की महसा अमीनी को हिरासत में लिया था, लेकिन पुलिस हिरासत में उनकी मौत हो गई थी, जिसके बाद से IRAN में प्रदर्शन शुरू हो गया था और सरकार ने प्रदर्शन कर रहे लोगों को सख्त सजा दी थी। शायद यही वजह है कि लोग उनकी मौत का जश्न मना रहे हैं। इसे तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए the Nagari news.